नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से बहुत बहुत सौगत है हमारे चैनल पर दोस्तों और यहाँ पर मैं आपके लिए काफी सारी लेटेस्ट इंफॉर्मिशन लिकर आता हूँ गैजेट्स के बारे में और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे अमेजिंग गैजेट्स के बारे में जिनकी कॉस्ट काफी कम है लेकिन आप उन्हें परचेस कर सकते हैं और काफी सारा फंड कर सकते हैं उनके साथ तो सबसे पहले हम लोग शुरुवात करेंगे अपने वीडियो की लेकिन उससे पहले आपसे एक रेक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा तो दोस्तों ड्रोन से खेलना तो सबको पसंद है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद है ड्रोन से फोटोग्राफी करना पर ड्रोन इतने महेंगे होते हैं जर्नली उनको परचेस करना थोड़ा सा मुश्किल होता है पर दोस्तों आप आ गया है एक ऐसा ड्रोन एचीन ई-010 जो आपको काफी ज़्यादा कम रेट पर मिल सकता है और साथी साथ आपको वह सारी मज़े दे सकता है जो एक आपको महंगा ड्रोन देता है साथी साथ इस ड्रोन के साथ आपको मिलता है एक रिमोट कंट्रोल जिसके साहिता से आप कर सकते हैं अपनी ड्रोन को कंट्रोल थोड़ा सा खास बन पाता है other drones के मुकाबले साधी साथ इसमें मिलता है आपको एक LED, night mode, compass mode, 360 roll mode और भी बहुत सारी ऐसे instant mode जिनका इस्तेमाल करके आप कर सकते हैं बहुत सारी amazing इस्तेमाल करके आप अगर आप tap पर काम कर रहे होते हैं तो आपको जरूरत पड़ती है एक external keyboard की क्योंकि tap वही लोग ज़्यादा रखते हैं जिनको जरूरत होती है official works की क्योंकि अगर वो laptop को carry करते हैं तो कहीं उनके लिए ज़्यादा waited हो जाता है पर tap को सम्हालना उनके लिए कहीं ज़्यादा आसान होता है एक laptop के मुकाबले पर वहां आपको जरूरत पड़ती है एक external keyboard लगाने के क्योंकि कई सारे ऐसे काम है जिसको आप वाइस रिक और गयरा इन पर टाइप नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको जरूरत होती है एक keyboard की और आप चाहते हैं एक ऐसा keyboard जो कि आप carry कर सकें कहीं भी अपनी pocket में रखकर तो आपके लिए ही बना है gotech r1 go type keyboard जी ह आप दोस्तों मैं बात करता हूँ अपने smartphone के बारे में आज कर डे बाइडे smartphone का यूज बहुत ही बढ़ता जा रहा है और साथ ही साथ उस पर बढ़ते जा रहे हैं होने वाले धेर सारे काम तो मैं बात करता हूँ आज एक ऐसे smart pen के बारे में जो आपके लिए काफी मददग हैं इसी तरीके के पर ऐसा पैन आपने पहली बर शायद हो सकता है देखा हो यहां पर आपको smart pen के साथ साथ कुछ advanced features भी मिलते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं अपने phone पर notification और उसका इस्तिमाल कर सकते है as a Bluetooth ये एक pen होने के साथ साथ एक Bluetooth device भी है इसलिए ये pen आम पैनों से थोड़ा सा खास बनाता है तो मेरे ख्यास से ये pen बहुत ही smart है other pen को देखते हुए तो दोस्तों अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो काफी ज़्यादा important है सभी लोगों के लिए जो लोग technical चीज़ों का इस्तिमाल करते हैं या नहीं भी करते हैं सभी के लिए important है क दोस्तों आपने सई सुना ये एक ऐसा modible glue है जिसकी सायता से आप किसी भी चीज़ को clay कर सकते हैं वहाँ पर इसे paste कर सकते हैं और fix कर सकते हैं आप जैसा कि देख रहे होंगे यहाँ पर कि जो भी चीज़ें टूट रहे हैं जैसी कोई technical चीज़ें टूट रहे हैं या कोई ऐसी चीज जिस पर आप decoration करना चाहते हो जैसे kitchen में या कहीं भी तो वहाँ पर आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं कुल मिलाकर ये एक glue होने के साथ साथ आपके लिए एक decor का भी काम कर सकता है तो मेरे ख्याल से ये शुगलू काफी ज़्यादे important होने वाला है आपके लिए दो पेश करते हैं आपके सामने एक smart cube जो कि आपका कई सारे gadget को एक साथ hold करेगा और आप ले सकते हैं सारे मजे एक छोटी सी keyring के बराबर तो अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो यह है कि यहाँ पर आपको मेलेगा एक USB port जहाँ पर आपको लगा सकते हैं अपना card और स साथ ही साथ यह एक lightning cable की भी तरह काम करेगा और अगर आप चार्ज करना चाहते हैं अपना mobile phone तो यह एक power bank की तरह भी आपका support करेगा साथ ही साथ मिलती है यहाँ आपको एक LED torch जिसके मदद से आप कर सकते हैं काफी सारे काम और यहाँ पर आपको मिलेगा एक OTG connector साथ ही अगर आप इसे purchase करना चाहते हैं तो description box में link available है तो फिलाल आज की वीडियो में इतना ही जल्द ही मिलते हैं नए gadget की information के साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चनल को subscribe करिएगा और वीडियो को share करिएगा और अगर आप इनमें से किसी भी gadget को purchase करना चाहते हैं तो description box में दिये गए link पर click करके आप उसे purchase कर सकते हैं तो फिलाल फिर मिलते हैं आपसे तब तक के लिए नमस्का जैहिन वंदे मातरम